आज के वीडियो का टॉपिक है how to receive stock alert SMS from Google Sheets in real time. सिखाऊंगा कि कैसे आप स्टॉक से रिलेटेड अलर्ट मैसेजेस अपने आप को सेंड करवा सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं ऑटोमेटिकली। इसके लिए आपको एक automation सेट करना होगा Google Sheets and Twilio के बीच में। Then आपको सिर्फ जाना है अपनी Google Sheets में और डिटेल्स ऐड कर देनी है उन सभी कंपनीज की जिन भी कंपनीज के स्टॉक्स आपने खरीद के रखे हैं या फिर जिन कंपनीज के स्टॉक्स को आप जो है चाहते हैं आपको पता चलता रहे कि उनका प्राइस बढ़ रहा है या घट रहा है, तो आपको वो डिटेल्स जाके ऐड कर देनी है Google Sheets में और एक फॉर्मूला पुट करना है। वो मैं आपको सब सिखा दूंगा, उसकी टेंशन मत लीजिए। और आपको ऑटोमेट कर देना है इस Google Sheets को Twilio से। Then क्या होगा, हर पंद्रह मिनट के अंदर आपको आपके मोबाइल फोन पे एक SMS रिसीव होगा जिसके अंदर उस कंपनी के स्टॉक से रिलेटेड, प्राइस से रिलेटेड डिटेल्स होंगी कि वो कंपनी, इस कंपनी का प्राइस इतना बढ़ गया है, इस कंपनी का प्राइस इतना घट गया है। ये सारी डिटेल्स आपको आपके SMS में मिल जाएंगी। इसके लिए हमें ऑटोमेट करना होगा Google Sheets को Twilio से। कैसे करेंगे पूरी डिटेल्स, पूरी जो है स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ऑटोमेट करना है अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, लॉगिन करने के बाद ओके है ना, Pabbly Connect का ऑप्शन आया, क्लिक करेंगे एक्सेस now पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को हमने एक नाम दे देंगे। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ google sheets to Twilio. Okay, मैंने नाम दिया है Google Sheets to Twilio, आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, सामने मेरे दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे Google Sheets के अंदर जब भी ये रोज़ अपडेट हो, ओके है ना, ऑटोमेटिकली उनसे रिलेटेड एक मैसेज जो है सेंड हो जाए। तो ये रोज़ क्या है, ओके, तो इनके अंदर मैंने जो है स्टॉक, जो भी स्टॉक्स मैंने खरीद के रखे हैं उन कंपनीज़ के नाम लिखे हुए हैं और उनके सामने उनके प्राइस हैं जो कि अपडेट होते रहते हैं। जैसे ही वहाँ पे हमारे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर जो है अपडेट होता है अमाउंट है ना, जो रेट है वो अपडेट होता है, तो ऑटोमेटिकली वो रेट यहाँ पे भी अपडेट हो जाता है। वो कैसे होता है उसके लिए हम एक फार्मूला का यूज़ करते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ओके, अभी फ़िलहाल मैं आपको इतना बताता हूँ कि हम ये चाहते हैं कि इस Google Sheets में जब भी ये रेट्स अपडेट हों, ओके, हर पंद्रह मिनट में हमें जो है इस Google Sheets की अपडेट हमारे मोबाइल फ़ोन पे एक मैसेज के द्वारा मिलती रहे। ठीक है, हर पंद्रह मिनट में हमें पता चलता रहे कि जिन भी कंपनीज़ के हमने स्टॉक्स खरीदे हैं, जिनके भी नाम हमारे सामने हैं, उनका जो प्राइस चल रहा है वो बढ़ा है या घटा है। हर पंद्रह मिनट में हमें जो है एक मैसेज मिल जाए। सो ऐसा करवाने के लिए फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले हमें चूज़ करना होगा हमारी स्केड्यूलर को। Pabbly Connect का ग्रेट फीचर है जिसका नाम है स्केड्यूल बाय Pabbly. ओके, इससे हम क्या करेंगे, हमारे वर्क फ्लो को, हमारे automation को ये बताएंगे कि आपको कितनी बार चलना है। तो एट रेगुलर इंटरवल्स पे मैं चाहता हूँ हर पंद्रह मिनट में ये जो है automation चले। आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, पच्चीस कर सकते हैं, बीस कर सकते हैं या फिर एक घंटा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं चाहता हूँ हर पंद्रह मिनट में मेरे पास मैसेज आए मेरे मोबाइल फ़ोन पे कि ये प्राइस इतना चल रहा है अभी इन इन स्टॉक्स का। ओके, सो क्लिक करूँगा सेव पे, तो अब यहाँ से अभी ये वर्क फ्लो हर पंद्रह मिनट में रन करेगा। ओके, सो अब हमें क्या करना है, अब हमें प्लस बटन पे क्लिक करके एक्शन स्टेप ऐड करनी है और यहाँ पे चूज़ कर लेना है Google Sheets को। सर्च किया, चूज़ कर लिया Google Sheets को। देन एक्शन इवेंट में हमें चूज़ करना है गेट रोज को। ओके, देन क्लिक करना है कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Google Sheets पे, देन अपना गूगल अकाउंट चूज़ कर लेना है। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe, है ना। क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। ओके, कनेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा। ठीक है, तो अब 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 मैं आपको बता देता हूँ कि Google Sheets में आपको फॉर्मूला कौन सा लगाना है। ओके, सो अभी मैं सब ये हटा देता हूँ, ये वाले नीचे वाले प्राइस जो हैं। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ बजाज फाइनसर्व का जो प्राइस चल रहा है वो है स्टॉक प्राइस sixteen thousand nine hundred fifty eight point seventy five. चल के हम चेक कर लेते हैं, है ना, एन एस ई के अंदर। ओके, सो ये रहा बजाज फाइनसर्व का, हम देख लेते हैं एल टी पी, है ना, sixteen thousand nine hundred fifty eight point seventy five, एकदम करेक्ट यहाँ पे हमारे सामने प्राइस लिखा हुआ है। और जैसे कि ये तीन कंपनीज और बची हुई हैं और मैं चाहता हूँ यहाँ पे मैं और भी कंपनीज ऐड कर देता हूँ, जैसे कि टाटा स्टील, है ना, आ जाता हूँ और इधर यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ टाटा स्टील, और एक और कंपनी को जो है मैं यहाँ पे ले लेता हूँ टाटा मोटर्स। ठीक है, तो इन सब के मैंने शेयर्स खरीद के रखे हुए हैं, है ना, टाटा मोटर्स के, है ना। तो मैं अभी बजाज फाइनसर्व का तो यहाँ पे आ गया है स्टॉक प्राइस। अब मैं चाहता हूँ इन सब के भी स्टॉक प्राइस यहाँ पे ऐड हो जाएं और साथ ही साथ जब भी हमारे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर वो प्राइस चेंज हो तो ऑटोमेटिकली वो प्राइस हमारी Google Sheets में भी सेव हो जाए। तो ऐसा करने के लिए हमें एक फार्मूला लगाना होगा, जो फार्मूला मैंने यहाँ लगाया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये फार्मूला आप देख पा रहे हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ ये फार्मूला क्या है। सबसे पहले आपको बॉक्स में जाके इक्वल्स टू लगाना होगा, देन उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना होगा गूगल फाइनेंस, ये लिखा हुआ है ना, जैसे कि आप देख रहे हैं, इस पर क्लिक कर दिया, गूगल फाइनेंस यहाँ पे आ जाएगा। देन उसके बाद आपको ब्रैकेट लगाना है, एक ब्रैकेट क्लोज करना है। देन उसके बाद आपको डबल इन्वर्टेड कॉमा दो बार अंदर लगाने हैं। ओके, देन उनके बीच में आपको कंपनी का नाम लिख देना है। तो जैसे कि ये कंपनी है, यहाँ से इसका नाम मैं कॉपी कर लेता हूँ, आता हूँ यहाँ पे और इन डबल इन्वर्टेड कॉमा के बीच में जो है लिख देता हूँ। देन उसके बाद आपको राइट आना है, है ना, और यहाँ पे आपको कॉमा लगाना है। देन दोबारा से आपको डबल इन्वर्टेड कॉमा दो बार लिखना है और यहाँ पे लिख देना है प्राइस। ओके, ये रहा प्राइस। सिंपल ये फॉर्मूला है, देख लीजिए अच्छे से, है ना। गूगल फाइनेंस ब्रैकेट बंद, देन उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा कंपनी का नाम, डबल इन्वर्टेड कॉमा से क्लोज कर दिया, देन एक कॉमा लगाया, उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा प्राइस लिखा, फिर उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा क्लिक कीजिए एंटर पे। तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे जो है इस कंपनी का जो स्टॉक प्राइस चल रहा है वो हमारे सामने आ गया। चल के हम चेक कर लेते हैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर कि वहाँ पे भी ये सेम प्राइस है कि नहीं। ओके, सो ये रही वो कंपनी, है ना, ये रही, ठीक है। इस कंपनी का जो प्राइस चल रहा है स्टॉक का वो है one thousand one hundred five point zero five. Okay, so ये भी आप देख पा रहे हैं one thousand one hundred five point five point zero five. Okay, एकदम परफेक्ट यहाँ पे आ गया। इसी तरह से हम जितने भी यहाँ पे कंपनीज के नाम लिख लें और उनके सामने फॉर्मूला लगा देंगे तो उन सभी के प्राइस आ जाएंगे। तो मैं सिंपली यहाँ पे भी सेम जो है फॉर्मूला अपनाता हूँ, उसको कॉपी करके नीचे पेस्ट कर लेता हूँ और सिंपली यहाँ से कंपनी का नाम कॉपी करके जस्ट यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं सिर्फ क्या करूँगा, कंपनी का नाम जो है चेंज कर दूंगा फॉर्मूले के अंदर से। ये हो गया बजाज फाइनेंस के लिए। देन एंटर पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे अब बजाज फाइनेंस का जो अमाउंट चल रहा है वो आ जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे चल के देख लेते हैं हम बजाज फाइनेंस का अमाउंट कितना चल रहा है, seven thousand three hundred twelve. Okay, है ना, तो आप देख पा रहे हैं सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेल्व, एकदम परफेक्ट है ना। अब इसी तरह से I C I I C I C I bank के बारे में हम कर लेते हैं। ओके, सो यहाँ पे भी सेम ऊपर से कॉपी करेंगे ये फॉर्मूला, ये रहा। ओके, पूरा का पूरा फॉर्मूला कॉपी किया, देन यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दिया। देन उसके बाद यहाँ पे हम चूज़ कर, जो है कंपनी का नाम चेंज कर देंगे। यहाँ से कॉपी किया कंपनी का नाम, आए इधर, है ना। कंपनी का नाम एकदम बिल्कुल सेम होना चाहिए जैसे मैंने निकाला है यहाँ से, है ना। जो यहाँ पे नाम है, सिंबल है, वही सिंबल आपके यहाँ पे आपको Google Sheets में ऐड हो करने पड़ेंगे। ओके, सो ये ऐड कर दिया, देन एंटर पे क्लिक करूँगा तो सेम मुझे मिल गया किसका, आई सी आई सी आई बैंक का स्टॉक प्राइस। सिंपल। इसी तरह से इन दोनों का भी हम निकाल लेंगे। ओके, सो यहाँ पे टाटा स्टील कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे आता हूँ और कंपनी नेम जहाँ पे मैंने डाला था वहाँ पे टाटा स्टील का डाल देता हूँ, एंटर। देन इसी तरह से टाटा मोटर्स का कर लेता हूँ। ओके, सो ये रहा कंपनी नेम, हटा के ये टाटा मोटर्स, देन यहाँ पे टाटा मोटर्स का प्राइस आ जाएगा। आ गया है ना, सक्सेसफुली आ गया है, है ना। तो अब आपको कुछ भी नहीं करना है। अब जब भी ये प्राइस यहाँ पे चेंज होंगे तो ये खुद ब खुद ऑटोमेटिकली आपके Google Sheets में भी सेव हो जाएंगे, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं चाहता हूँ कि ये जो प्राइस की डिटेल्स है ये मुझे हर पंद्रह मिनट में मेरे मोबाइल फ़ोन पे एक मैसेज, एक एसएमएस के द्वारा मिलती रहे कि हर पंद्रह मिनट बाद के बजाज फाइनेंस का जो स्टॉक प्राइस है वो इतना चल रहा है, इस कंपनी का इतना चल रहा है, बजाज फाइनेंस का इतना चल रहा है, इसका इतना चल रहा है, ऐसा ऐसा। ओके, सो ऐसा मैसेज मैं चाहता हूँ मेरे पास आए ऑटोमेटिकली खुद ब खुद। ओके, सो ऐसा करवाने के लिए मुझे Pabbly Connect पे वापस आना होगा। Google Sheets को मैंने कनेक्ट कर ही लिया है और अपनी स्टॉक डिटेल्स वाली शीट को चूज कर लेना होगा। सिंपल। देन यहाँ पे शीट वन है जैसा कि आप देख रहे हैं, तो वो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट हो गई क्योंकि एक ही शीट है। देन यहाँ पे मुझे अब रेंज बताना है Pabbly Connect को कि कहाँ से लेके कहाँ तक का डेटा उसे पिक करना है, है ना। तो मैं चाहता हूँ कि इन सातों कंपनी, इन छहों कंपनी के अंदर इनके जब भी स्टॉक प्राइस जो है चेंज हो या ना हो तो मुझे अपडेट मिलती रहे। तो मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक इसको चूज़ कर लिया। देन जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक फॉर्मूला आ गया, तो इसको आपको सिंपली कॉपी कर लेना, A two colon B seven means A column second row, B column seven row. Okay, so A two colon B seven. Okay, so इसको कॉपी किया और रेंज में आके पेस्ट कर दिया। देन सिंपली क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो Google Sheets का सारा डेटा Pabbly Connect के पास यहाँ पे कैप्चर हो जाएगा, है ना। बजाज, बजाज फाइनेंसर्व उसका प्राइस, ये इसका प्राइस, ये बजाज फाइनेंस का प्राइस, ये आईसीआईसीआई बैंक का प्राइस, ये टाटा स्टील का प्राइस, है ना। सारी डिटेल्स कैप्चर कर ली है Pabbly Connect ने। अब मैं चाहता हूँ ये डिटेल्स ये मुझे अपने मेरे मोबाइल नंबर पे एक SMS के द्वारा सेंड कर दे। ओके, सो ऐसा करवाने के लिए मुझे नीचे आना होगा और अपनी लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा किसको, Twilio को। ओके, क्योंकि Twilio के द्वारा ही मैं मैसेज सेंड करवाने वाला हूँ। सर्च करके चूज़ कर लिया मैंने Twilio को। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा send SMS मैसेज को। देन क्लिक करूँगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए। उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए account S I D, authorization token, account S I D दोबारा से। ओके, सो ऐसा करने के लिए हमें चलना होगा हमारे Twilio के अकाउंट पे। तो ये मेरा Twilio का अकाउंट, नीचे स्क्रॉल करूंगा, ये मिल गया मुझे अकाउंट एस I D, copy करूंगा और दोनों जगह पे अकाउंट एस I D को पेस्ट कर दूंगा, सिंपल। देन ये मिल गया मुझे ऑथराइजेशन टोकन, कॉपी करूंगा, आऊँगा वापस और ऑथराइजेशन टोकन वाली फील्ड में पेस्ट कर दूंगा। एंड क्लिक करूंगा सेव पे, जो कनेक्शन जो है वो मेरा सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा Twilio का अकाउंट सक्सेसफुली Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है बॉडी ऑफ द SMS की। तो किस तरह का SMS आप सेंड करना चाहते हैं यहाँ पे लिखिए, ये हमसे बोल रहा है। ओके, सो यहाँ पे हम सिंपली जो प्राइस है, जो स्टॉक के स्टॉक्स के प्राइस चल रहे हैं वो मेरे मैसेज एज आ SMS मेरे मोबाइल फ़ोन पे आ जाएँ, ये मैं चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, Google Sheets पे क्लिक करूँगा और मैपिंग एक टेक्निक है उसका यूज़ करूँगा। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा जो कि है Google Sheets, है ना, इसका डेटा हमारी एक्शन एप्लीकेशन में जो कि है Twilio ऐड कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। कैसे? जस्ट ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करोगे तो नीचे आपकी प्रीवियस स्टेप्स के ऑप्शन आने लगेंगे। आपको पता है Google Sheets से डेटा मिलेगा। Google Sheets पे क्लिक किया और यहाँ पे जो बजाज फाइन सर्व जो लिखा है इसको हमें क्लिक करके यहाँ पे मैप कर देना है और कॉलन लगा देना है। ओके, सो ये जो मैंने मैप किया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैप करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अब जब भी प्राइस चेंज होगा तो वो ऑब्वियस सी बात है ये सेम प्राइस हमेशा नहीं रहेगा बजाज फाइनसर्व का, ये चेंज होता रहेगा। ओके, सो चेंज होता रहेगा तो दैट्स वाई हमें मैप करना होगा। ये अगली बार अगर जब भी चेंज होगा तो जो भी प्राइस होगा ऑटोमेटिकली वो प्राइस यहाँ पे आके ऐड हो जाएगा, क्योंकि अभी हम ये प्राइस यहाँ पे मैप करेंगे। ये रहा प्राइस, क्लिक करके मैप कर दिया, सिंपल। कॉलन मैंने मैनुअली इसलिए लिखा क्योंकि ये सेम रहेगा हर प्रोसेस में, है ना, ये हर प्रोसेस में सेम रहने वाला है, है ना। कॉलन हर बार सेम रहेगा, जो चेंज होने वाला पार्ट है उसको मैंने मैप कर दिया, ठीक है। इसी तरह से दूसरी कंपनी का मैं मैप कर दूंगा। ओके, ये रहा कॉलन, देन उसके बाद जो है प्राइस, ये रहा मैप कर दिया। देन इसी तरह से तीसरी कंपनी का हमारी नीचे आ जाएंगे तो ये हमें मिल गया Bajaj finance. Okay, and colon लगाएंगे और स्पेस देके और हमारा जो बजाज फाइनेंस का स्टॉक प्राइस है वो मैप कर देंगे सिंपल। देन एंटर करके हमारी और दूसरी वाली कंपनी का नाम ICICI bank, okay, and colon, then उसके बाद उसका प्राइस ये रहा 889। ओके, देन इसी तरह से एंटर करके हम नीचे आएंगे और हमारी दूसरी कंपनी का नाम टाटा स्टील और उसका प्राइस मैप कर देंगे, ये रहा टाटा स्टील का प्राइस। देन एंटर पे क्लिक करेंगे और वापस जाएंगे Google Sheets पर और हमारी लास्ट कंपनी टाटा मोटर्स, उसका प्राइस हम यहाँ पे मैप कर देंगे। ओके, सो हो गया, ठीक है। हमारा जो है टोटल हमने सब मैप कर दिया है, हर चीज़ हमारी। इसी तरह से आपको भी करना है। मैं यहाँ से एक्स्ट्रा स्पेस जो है बैक स्पेस से हटा देता हूँ, सिंपल, ठीक है। तो इसी तरह से आपको भी डेटा मैप कर देना है और नीचे आ जाएंगे sender number. Okay, so sender number, किस नंबर से हम मैसेज सेंड कर रहे हैं तो वो हमें Twilio से मिल जाएगा। ये रहा माई Twilio फ़ोन नंबर, कॉपी कीजिए, आइए Pabbly Connect पर सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। देन अब आप यहाँ पे अपना नंबर ऐड कीजिए, जिस भी नंबर पे आप SMS सेंड करवाना चाहते हैं हर 15 मिनट में स्टॉक से रिलेटेड, प्राइस से रिलेटेड, तो वहाँ पे आपको वो नंबर ऐड करना है विद कंट्री कोड। तो कंट्री कोड पहले कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं नंबर ऐड कर देता हूँ। ओके ओके, सो ये मैंने नंबर ऐड कर दिया, एक टेस्ट नंबर है, किसी का कोई पर्सनल नंबर नहीं है। ओके, है ना। आ, तो मैं यहाँ पे अब क्लिक करूँगा save and send test request पर। तो जैसे ही मैं सेव एंड सेंड पे क्लिक करूँगा एक मैसेज जो है वो मेरे पास, एक SMS जो है मेरे मोबाइल फ़ोन पे आ जाएगा सक्सेसफुली। ओके, सो मैं क्लिक करता हूँ save and send test request पे। So save and send test request पे क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है, है ना, और मेरे पास मैसेज आ गया है मेरे मोबाइल फ़ोन पे। मैंने स्क्रीनशॉट अपनी जो है स्क्रीन पे लगाया है, आपको दिख रहा होगा, एकदम परफेक्ट जो है मेरे पास मैसेज आ गया है, जिसके अंदर जो है हमारा बजाज फाइनसर्व का स्टॉक हमारे सामने जो स्टॉक प्राइस है 16,958.75, ओके वो है। देन हमारी दूसरी कंपनी का स्टॉक प्राइस है, देन ये हमारा बजाज फाइनेंस का स्टॉक प्राइस है, आईसीआई बैंक का स्टॉक प्राइस है, सारी कंपनीज का स्टॉक प्राइस हमें मिल गया है। तो इसी तरह का मैसेज अब मुझे हर 15 मिनट में मेरे मोबाइल फ़ोन पे जो मैंने नंबर ऐड किया है यहाँ नीचे जो नंबर आप देख रहे हैं इस नंबर पे मुझे मिलता रहेगा हर 15 मिनट में मैसेज, चाहे ये अपडेट हो जो है स्टॉक प्राइस या ना हो। ओके, सो हर 15 मिनट में मुझे पता चलता रहेगा कि जिन भी कंपनीज़ के मैंने स्टॉक खरीदे हैं उनके प्राइस क्या चल रहे हैं, घट रहे हैं या बढ़ रहे हैं। ठीक है, अब मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट अब मुझे सेव पे क्लिक कर देना है और ये अब पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा ऑटोमेटिकली? अब जब भी हमारे जो है, अब जब भी हमारे हर 15 मिनट में ये automation वर्क करेगा, फिर से बता देता हूँ, है ना, हर 15 मिनट में जो है ये सॉफ्टवेयर जाएगा हमारी इस Google Sheets में और चेक करेगा स्टॉक प्राइसेस को, जितने भी कंपनीज के सामने जो भी स्टॉक प्राइसेस होंगे उन, उन सभी को कलेक्ट करके एक SMS जो है हमारे मोबाइल फ़ोन पे सेंड कर देगा, जैसे कि मैंने आपको दिखाया अभी जो SMS आया था, है ना। और अब इस प्रोसेस में हमारी 1% भी इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत नहीं है, सॉफ्टवेयर खुद ब खुद ये करेगा जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है।
तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
इस automation में अगर आपको कोई दिक्कत आती है, इस वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या आप हमारी टीम से या मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर। और अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ दी गई हुई लिंक पर। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा और ये वीडियो आपने पसंद किया है तो आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.